हेलो नमस्कार, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर के आई हूँ फिर से बहुत ही कमाल के किचन के टिप्स जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल रहे। बढ़ते हैं सबसे पहले टिप की तरफ। अगर आप भी क्लिंग रैप का यूज़ करते हैं अपने खाने को फ्रेश रखने के लिए, तो आपने देखा होगा कि अक्सर हम मेहनत करते रहते हैं लेकिन ये क्लिंग रैप हाथ में आता ही नहीं है, निकलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत करता है, ये खुलता नहीं है। तो इसके लिए एक बहुत ही ईजी और ज़बरदस्त तरीका है। इस रैप को आप उठा करके फ्रिज में रख दीजिएगा दो मिनट के लिए और उसके बाद में आप देखेंगे कि ये जो क्लिंग फिल्म है इजीली अपने रोल से अलग हो जाती है। आप जैसे ही इसे टच करेंगे ये तुरंत ही निकल आती है। मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ अपने केक के लिए चॉकलेट फ्रॉस्टिंग को फ्रेश रखने के लिए और इसे और गाढ़ा बनाने के लिए मुझे इसे फ्रिज में रखना है। तो ये देखिए कितनी इजीली ये यहाँ से रोल से निकल जाता है। इसमें आपकी मेहनत भी नहीं लगेगी, समय भी बचेगा और बहुत ही इजी और ज़बरदस्त हैक है। आप भी इस तरीके से क्लिंग रैप को फ्रिज में रख करके तुरंत ही इस रोल से सेपरेट कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले टिप की तरफ। अगर आपको भी साउथ इंडियन खाना बहुत पसंद है तो मैं आज बनाने वाली हूँ इमली का टेस्टी वाला पुलियोरा यानी इमली राइस। तो इसके लिए अगर आप एक मसाला तैयार करके रख लेंगे तो बहुत ही टेस्टी आपका पुलियोरा यानी खट्टा वाला इमली का राइस ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इसके लिए आपको पांच चीज़ें लेनी है एक कढ़ाई में और इनको भून लेना है। यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है साबुत धनिया, एक छोटी चम्मच सरसों के दाने, एक छोटी चम्मच ज़ीरा, एक छोटी चम्मच मेथी का दाना और आधी छोटी चम्मच हम इसमें डाल देंगे काली मिर्च साबुत और इनको पहले भून लेंगे और एक मिनट के करीब भूनने के बाद में लास्ट में हम दो चम्मच तिल को डाल करके भून लेंगे लगभग 10-15 सेकंड और, और उसके बाद में गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इनको उतार करके अब बिल्कुल ठंडा होने देंगे। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा उसके बाद में हम इसे मिक्सी के जार में डाल करके इसका पाउडर तैयार करके रख लेंगे और इस मसाले को फिर आप लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। आपका, आप जब भी इमली का पुलियोरा बनाने वाले हैं आप उसमें ये पाउडर डालिएगा एक दो चम्मच जितना, बहुत ही टेस्टी आप इमली राइस बनने वाला है और ये बहुत ज़बरदस्त मसाला है। तो आप इस तरीके से आप इसे बना करके रखिएगा। तो ये मैं इस तरीके से ज़्यादा क्वांटिटी में बना करके रखती हूँ और बस चावल में आपको इमली को मिक्स कर लेना है। इमली का पल्प अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और उसके बाद में नॉर्मल जो साउथ इंडियन तड़का होता है, मूंगफली, चने की दाल, उड़द की दाल, ज़ीरा और सरसों के दाने, करी पत्ता, हरी मिर्ची, ये सब डाल करके तड़का तैयार करें, वो मिक्स कर लीजिएगा और थोड़ा सा ये मसाला डाल दीजिएगा। आपके जो पुलियोरा का टेस्ट है बहुत अमेजिंग आने वाला है, एकदम मार्केट स्टाइल का आपका पुलियोरा तैयार हो जाएगा। तो आप इस तरीके से इस मसाले को बना करके लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। बढ़ते हैं अगले टिप की तरफ। अगर कभी आपके हाथ से कांच की कोई चीज़ टूट जाए तो ऐसा क्या करें कि कांच के जो ये जो छोटे-छोटे टुकड़े हैं ये भी अच्छे से साफ़ हो जाएं, कहीं कोई हिस्सा रह ना जाए ताकि फिर हमें परेशानी ना हो। तो इसके लिए आप इस तरीके का मार्केट में इजीली ब्रश मिल जाता है ये वाला, और इसके साथ में ये डस्ट पैन भी आता है, छोटा सा ही होता है और इसे आप हमेशा ले कर के रखिए और ये काफ़ी चीज़ों में काम आता है। और कांच के छोटे-मोटे ये जो बर्तन टूट जाते हैं तो उसको भी साफ़ करने के बहुत काम आता है। तो इस तरीके से ब्रश से आप ये सारा जो कचरा है या जो टूटा हुआ कांच है उसको इकट्ठा करके इसमें डाल लीजिएगा। अब ये जो छोटा-छोटा हिस्सा रह गया है इसे हम किस तरीके से उठाएं कि एकदम यहाँ से साफ़ हो जाए, कोई भी छोटा-मोटा टुकड़ा इसका बचे ना। तो इसके लिए हैक ये है कि आपको आटा वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है, आटे की कोई वेस्टेज नहीं करने वाले। यहाँ मैंने लिया है टिश्यू पेपर, थोड़ा सा आप उसको गीला कर लीजिए, अच्छे से निचोड़ लीजिए और दो तीन लेयर ऐसी होनी चाहिए ताकि आपके हाथ पे डायरेक्टली कांच का कोई टुकड़ा चुभे ना। और फिर आप वहाँ से वाइप कर लेंगे तो आप देखेंगे कि सारे जो कांच के छोटे-छोटे टुकड़े थे, पीसेस थे, वो सारे उस पर चिपक जाते हैं और, और वो जगह बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो चलिए अभी बढ़ते हैं अगले टिप की तरफ। अगर कांच की कोई ऐसी बॉटल आपके पास रखी है जिस पे स्टिकर बहुत ही ज़िद्दी है, इसका स्टिकर उतरता नहीं है क्योंकि हमें इस कांच की बॉटल को रीयूज़ करना है, तो ये सुंदर नहीं दिखता है अगर इस पे लेबल लगा हुआ होता है। तो इसके लिए आप इसमें थोड़ा सा पहले पानी डाल दीजिए। पानी किस लिए? क्योंकि इससे वेट हो जाएगा, इसमें ईज़िली हम जब इसे पानी में डिप करेंगे तो ये पानी में डिप हो जाता है। और एक glass में थोड़ा सा पानी ले लीजिएगा, या आपकी अगर कांच की बॉटल बड़ी है तो आप कोई बर्तन ऐसा ले लीजिए जिसमें वो कांच की बॉटल आराम से आ सके और साथ ही उसका जो लेबल है वो ऊपर तक पानी में डिप रहे। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा पानी glass में डाल दिया है और ये आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको डिप करके रख देना है। तो कांच की बॉटल में हमने पानी भरा था तो वो फ्लोट नहीं होगी और नीचे तक अच्छे से लेबल में पानी लगा रहेगा तो ईज़िली ये लेबल उतर जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं दो घंटे के बाद में मैंने इसे निकाल लिया और दो घंटे के बाद में मैं आपको निकाल करके दिखाती हूँ। बहुत ही ईज़िली ये लेबल निकल जाता है, तो बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है और कोई और आपको सोल्यूशन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इस तरह की कांच की बॉटल को रीयूज़ कर सकते हैं, फिर आप इसमें मसाले या जो भी आपको भरना है वो आप भर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले और बहुत ही ज़बरदस्त टिप की तरफ। अक्सर हम बटर का यूज़ करते हैं, अपने ब्रेड पे लगाते हैं, पराठों में या अलग-अलग रेसिपी में हम बटर का यूज़ करते हैं। और जब भी हम फ्रिज से बटर को निकालते हैं तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी सख्त होता है, हार्ड होता है, तो ये ईज़िली स्प्रेड नहीं होता है। तो ऐसा क्या करें कि ये तुरंत ही अगर आपको यूज़ करना है तो ये ईज़िली स्प्रेड हो सके। तो यहाँ पर मैंने ये बटर का जो बॉक्स आता है इसी को ले लिया है। माइक्रोवेव में आप इसे सिर्फ पाँच सेकंड के लिए माइक्रोवेव कर लीजिएगा और फिर आप देखेंगे कि ईज़िली ये जो बटर है सॉफ्ट हो जाता है। फिर आप इसे ईज़िली स्प्रेड कर सकते हैं।
तो ये कुछ ऐसे हैक्स हैं जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। मैं उम्मीद कर रही हूँ आपको वीडियो अच्छी और यूज़फुल ज़रूर से लग रही होगी। अगर वीडियो यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप अपने लाइक के ज़रिए मुझे मोटिवेट करते हैं। साथ ही इस यूज़फुल वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों में, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि ये कुछ टिप्स उनके भी काम आ सकें। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बहुत ही ईजीली पाँच सेकेंड माइक्रोवेव करने के बाद में ये बटर स्प्रेड हो जाता है, आपकी मेहनत कम लगती है और साथ ही काम अगर आसान हो जाता है तो कुकिंग में भी मज़ा आता है। चलिए बढ़ते हैं अब एक और ज़बरदस्त टिप की तरफ। अगर आप इमली की खट्टी मीठी चटनी बनाने वाले हैं तो ये वाली ट्रिक आपके ज़रूर से काम आएगी। इसको आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं ताकि फिर आप अपने चाट में, दही वड़ा में या अलग-अलग रेसिपीज़ में, गोलगप्पे वगैरह में इनको डाल करके जब भी आपका मन करे आप इसको तुरंत ही यूज़ कर सकें, क्योंकि चटनी को बनने में काफ़ी टाइम लगता है। तो यहाँ पर मैंने 50 ग्राम इमली ली है और 50 ग्राम ही हमें गुड़ की ज़रूरत होगी इस खट्टी मीठी चटनी को बनाने के लिए। तो पहले इमली को एक बार ही हम अच्छे से धो लेंगे और गुड़ को भी मैं यहाँ पर चॉप करके रख रही हूँ। तो अगर आपके पास जैगरी पाउडर है, गुड़ का पाउडर जो आता है, अगर वो है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इमली को धोने के बाद में कढ़ाई में डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाल करके इसको हम सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो लगभग तीन से चार मिनट में ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो अच्छे से इसको मैश करते हुए हम इसे सॉफ्ट होने के लिए रख देंगे। दो तीन उबाल आ जाए उसके बाद में गैस का फ्लेम लो कर लीजिएगा और फिर आप देखेंगे कि इमली अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। फिर आप इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिएगा। तो ये जब बिल्कुल ठंडी हो जाएगी उसके बाद में हम इसे पीस लेंगे मिक्सी के जार में डाल करके। तो अगर इसमें कोई गुठलियाँ वगैरह हों या कोई बीज वगैरह रह जाए तो उसको आप सेपरेट कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ एक चम्मच लिया है सौंफ और इसे मैंने पीस लिया है। तो ये सौंफ का पाउडर तैयार और बाकी के मसाले भी देख लेते हैं जो इस चटनी को बहुत ही टेस्टी बनाता है। तो एक चम्मच जितना ही मैंने यहाँ सौंठ ले लिया, यानी अदरक का पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर, एक चम्मच काला नमक, आधी चम्मच मैंने यहाँ पे सादा नमक लिया है, एक चम्मच मैंने मिर्च ली है, लाल मिर्च का पाउडर और दो चम्मच यहाँ पर हमें चीनी लेनी है। चीनी और गुड़ दोनों ही हमें मिठास के लिए ज़रूरत पड़ेगी। इससे बहुत ही टेस्टी एकदम स्ट्रीट स्टाइल की आपकी इमली की चटनी तैयार होने वाली है। तो ये इमली एकदम अच्छे से ठंडी हो चुकी है और इसमें से जो बीज वगैरह हैं वो मैंने निकाल दिए हैं। अब इसे मिक्सी के जार में डाल करके हम पीस लेंगे। थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है ताकि अच्छे से ब्लेंड हो जाए और एकदम स्मूथ से ये तैयार हो जाए। अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में छलनी को रख करके अब हम इस इमली को अच्छे से छान लेंगे ताकि अगर कोई इसमें कचरा वगैरह रह जाए तो वो भी अच्छे से सेपरेट हो जाए और सिर्फ हमें इसका पल्प ही चाहिएगा। तो ये इमली का पल्प हमने कढ़ाई में डाल दिया है और इक्वल क्वांटिटी में ही गुड़ हमने डाल दिया है और जो मसाले हमने निकाल करके रखे थे वो भी हम इसमें डाल देंगे। अब इसे हम गैस पे रख देते हैं और लो हीट पे लगातार चलाते हुए सात से आठ मिनट के लिए आपको इसे कुक कर लेना है। तो इसमें आपका गुड़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। और इस चटनी को आप लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। छः महीने तक भी आप इसे बना करके एयर टाइट कंटेनर में डाल करके फ्रीज़र में स्टोर करके रखिएगा। जब भी आपका मन करे गोलगप्पा पार्टी करने का या फिर कोई चाट वगैरह बना रहे हैं, दही वड़ा बना रहे हैं, तो आप इस खट्टी मीठी चटनी का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ी सी हींग डाल दी है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और मीडियम हीट पे लगातार चलाते हुए सात से आठ मिनट के लिए हम इस चटनी को तैयार कर लेंगे। और थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आपको पतला चाहिए तो आप थोड़ा पतला रख लीजिएगा, अगर आप इसे थोड़ा गाढ़ा करना चाहते हैं तो आप इसे गाढ़ा करके भी रख सकते हैं। तो ये आप अभी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं और ये ठंडी होने पर और गाढ़ी हो जाती है। तो बस चलाते हुए आप इसे सात से आठ मिनट के लिए पका लीजिएगा। अब चाहे तो आप इसमें थोड़े से तरबूज के बीज भी डाल सकते हैं, जो कि आपकी चॉइस है। और ये देखिए चटनी एकदम तैयार हो चुकी है और ये ठंडी होने पर और गाढ़ी हो जाती है। तो ये बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत ज़बरदस्त स्वादिष्ट है। तो इसे अब हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं और जब ये ठंडी हो जाएगी तो आप देख सकते हैं और ये कितनी अच्छी गाढ़ी हो चुकी है। तो मैं इसे ऐसे ही एयर टाइट कंटेनर में डाल करके स्टोर करने वाली हूँ और जो जितनी क्वांटिटी आपको चाहिए उतना आप निकाल करके साइड में रख लें। और अगर आप फ्रिज में स्टोर करेंगे तो ये एक महीना तक ख़राब नहीं होती है, लेकिन अगर आप फ्रीज़र में जहाँ पर आइस हम जमाते हैं वहाँ पर रखेंगे तो ये छः से सात महीने आराम से फ्रेश रहती है, ख़राब नहीं होती है। और जब भी आप कोई चाट पार्टी करने वाले हैं तो आपके ये काम आ जाएगी। अगर आपको ये गाढ़ी लगे तो इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल करके डाइल्यूट कर लीजिएगा, थोड़ी सी ये पतली हो जाएगी। अपनी कंसिस्टेंसी आपको जैसी चाहिए उस हिसाब से आप इसे कर सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें नमक और ऐड कर लीजिएगा, पानी अगर आप ऐड कर रहे हैं तो। और फिर आप टेस्ट करके देखेंगे कि ये चटनी बहुत ही अमेजिंग बनी है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी और यूज़फुल ज़रूर से लगी होगी। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि ये कुछ यूज़फुल टिप्स उनके भी काम आ सके, उनका भी किचन का काम आसान और बेहतर बन सके। अगर इस तरह की यूज़फुल वीडियोस आपको और देखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लाल रंग में सब्सक्राइब का बटन है, इसे दबाएँ, घंटी को दबाएँ, ऑल पे क्लिक करें ताकि आगे की आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट्स आपके फ़ोन पे सबसे पहले पहुँचे। आज की वीडियो में आपको सबसे अच्छा और बेस्ट वाला टिप कौन सा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपके पास भी कुछ ऐसे यूज़फुल हैक्स हैं तो वो भी आप मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं। अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, stay connected.